Hello friends, asmilingtuber पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मुस्लिम धर्म के बारे में। अभी मुसलमानों का पवित्र महीना रमज़ान चल रहा है। इस महीने में मुस्लिम रोज़ा रखकर खुदा की इबादत करते हैं और बुरे कामों से तौबा करते हैं। इस्लाम का अर्थ है शांति, लेकिन इन दिनों दुनिया में इस्लाम को लेकर कई गलत धारणाएं हैं। इस्लाम का अर्थ है मानवता से प्यार करना। यदि एक व्यक्ति अच्छा इंसान नहीं है तो वह एक अच्छा मुसलमान नहीं बन सकता। बहुत से देशों को दाढ़ी रखने वाले पुरुषों और बुर्का पहनने वाली महिलाओं से एक अनजाना सा डर रहता है, जिसे islamophobia कहा जाता है। इस्लाम एक ऐसा धर्म है जिसे लोगों ने सही समझा नहीं है, क्योंकि उन्हें इसकी मूल बातें पता नहीं है। इस्लाम अन्य धर्मों का आदर करता है और अन्य धर्मों के लोगों से भाईचारा रखना सिखाता है। ये है इस्लाम से जुड़ी कुछ खास बातें। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हज़रत Muhmmad sahab थे। इस्लाम धर्म की बुनियाद Kuran, Sunnat और हदीस है। Kuran वह पवित्र ग्रंथ है जिसमें हज़रत मोहम्मद के पास ईश्वर के ज़रिए भेजे गए संदेश शामिल हैं। Sunnat में Muhmmad sahab द्वारा किए गए कार्य बताए गए हैं। वहीं हदीस ऐसा ग्रंथ है जिसमें Muhmmad sahab के उपदेश शामिल हैं। इस्लाम धर्म की एक खासियत यह भी है कि इसे Muhmmad sahab ने सोच विचार कर नहीं बनाया, बल्कि इसका इल्हाम हुआ, यानी समाधि की स्थिति में दर्शन हुआ। Kuran का मतलब भी बोली गई या पढ़ी हुई चीज़ या बात है। मक्का और मोहम्मद दोनों को इस्लाम में बहुत माना जाता है, लेकिन उनकी पूजा नहीं होती, क्योंकि अल्लाह के अलावा किसी और को पूजना पाप समझा जाता है। बुर्का या हिजाब का मतलब सिर्फ अपने आप को ढकना है। मुस्लिम महिला के लिए बुर्का पहनना अनिवार्य नहीं है। वे अन्य ढीले और मॉडर्न कपड़े भी पहन सकती हैं, बस आपके शरीर का कोई हिस्सा दिखना नहीं चाहिए। शराब और स्मोकिंग इस्लाम में बंद है, क्योंकि यह एक धीमा जहर है और इस्लाम में आत्महत्या वर्जित है। इस्लाम दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा और तेज़ी से बढ़ता हुआ धर्म है। हिंसा इस्लाम के खिलाफ है। इस्लाम का मतलब है शांति। जो व्यक्ति खुद को मुसलमान कहता है और हिंसा फैलाता है, इस्लाम ऐसे व्यक्ति को स्वीकार नहीं करता। इस्लाम धर्म मानने वाले को पांच धार्मिक कर्तव्य पूरे करना ज़रूरी है। ये हैं कलमा पढ़ना, यह मानना, स्मरण करना और बोलना कि अल्लाह एक है और Muhmmad sahab उनके रसूल हैं।
नमाज, हर रोज़ पांच बार अल्लाह से प्रार्थना करना, इसे सलात भी पुकारा जाता है। रोज़ा रखना, इस्लाम धर्म का पवित्र महीना होता है रमज़ान। ज़कात, सालाना आमदनी का एक नियत हिस्सा दान करना। हज, इस्लाम धर्म के पवित्र तीर्थ स्थानों मक्का और मदीना की यात्रा करना।